अब मैंने आपको पहले इंदा मिनिक बताया हुआ है और ओन का भी मिनिक बताया हुआ ना तो आप बताओ मैं को इंदा मिनिक क्या होता है हम में यानि कि कोई चीज के अगर कोई चीज पढ़ी हुई है तो इसको हम क्या बोलेगे इन यानि कि में इसी चीज के बीच में पढ़ी हुई है वो के और ऑन का बदर क्या होता है तो कोई अगर अगर पिजेट है जैसे डीवेदें और उसके ऊपर भी शरत्तिन है तो किया हम उसको बोलेगे ऐधिक है या ठीक एड़िक एड़ी एक पर उसके ऊपर जो चीज पड़े उसके पर हों क्या यूज करेंगे उसमें और यो लैज़ लैज़ी स्टार्टें ओर जी सार्टें अब बताव मैं जो ओर जी सबस्किट में कहां पड़ेंगे इन न या ओन है हाँ, in तो हम क्या use करेंगे, क्या write करेंगे oranges are in the basket clear it second is the ball is dash the mat अब देखो बच्चो पिच्चर में आपको एक mat सा दिखाई दे रहा है दिखाई दे रहा है ना हाँ और उसके उपर क्या प्रिवीड है, क्या प्रिवीड है एक ball चीक है, तो हम क्या अब उसको write करेंगे the ball is on the mat third is the birds are flying dash the sky अब देखो birds है उस राइक करेंगे हैं तो हम उसमें क्या यूज़ करेंगे the birds are flying dash the sky इन यूज़ करेंगे या on use करेंगे tell me हाँ the birds are flying in the sky गाने की sky के बीच में वो flight करेंगे है, पूप नहीं है fourth is the cat is dash the chair अब बच्रों, बताओ मेंगो जो cat है बच्रों पे इन है या on है हाँ बताओ the cat is on the chair clear it समझा रहा है अब इन नेक्स टेक पे the book is dash the bed अब इच्रों पर बच्रों पड़ी रही है उसके उपर बुक पड़ी रही है हाँ तो मन क्या use करेंगे क्या राट करेंगे the book is on the bed last thing the fish is the fish dash the pond अब बताओ उने को जो fish है क्या पॉंटी अंदर बहुत है क्या use करेंगे हम उसमे in use करेंगे या on use करेंगे बताओ fish यो एंप क्योंटी उपर है हाँ नहीं न अंदर है न तो क्या the fish is in the pond okay student hear it okay let's start with okay oranges are dash the basket oranges are in the basket the ball is on the map the birds are flying in the sky the cat is on the chair the wolf is on the back the fish is in the pond on clear it okay student अभी आप अपनी notebook के do your notebook okay bye bye bye